असलाम अलेकुम हेलो एब्रीबन वेलकम इन वार्सिया उर्दु मीडियम आज हम जोग्राफी के लेसन 6 आबादी के नक्षा खानी और सवाजवाब मुकम्मल करेंगे तो चलते हैं लेसन की तरफ तो यह देखें यह आबादी का सबक नंबर 6 है तो आप बच्चों यह देख है और यह बा में 6.1 की जो यह शकल नुमा यह भारत का नक्षा दिया है तो इसमें आबादी का गुंजान बन पूछ रहा है और यहां आबादी की तक्सीम के बारे में तो इसी बेस पर यहां पर चार सवाल आते हैं तो मैं आपको यहां पर सवाल पढ़ देती हूं और इस इसरा दर्जे बाला नक्षो पर गोर करते वे भारत के रियासतों और मरकस के जहर इंतिजाम इलाकों की तक्सीम का इंदराज करके जेल की जदूल मकमल करें तो यह बच्चों जो नीचे दिया वा है आबादी का गुंजान पन फी मुरब्बा किलो मीटर और दुसरा इसका बॉक्स है कि रियासत और मरकस के जहर इंतिजाम इलाके तो इन सभी को आपको भरना है तो पहला पॉइंट यहां पर है कि 100 से कम अबादी वाले इलाका बताना है आपको और यहां पर दूसरा है कि 101 से 250 यहां पर रियासत और मरकस के जहर इंतिजाम इलाके बताने हैं आपक 501 से ज्यादा वले तो यह आपको जदूल मुकमल करना है और इसका चौथा पॉइंट उपर है पुद्रती साक्त और आबो हवा का भारत की आबादी की तक्सीम से तालुक बताईए और इस पर नोट लिखिए तो बच्चों चले हम जवाब की तरफ तो यहाँ पर देखें यह आबादी का गुंजानपन बताने के लिए यहाँ पर भारत का जो आबादी का गुंजानपन है वो हम यहाँ पर इसे नक्षे के और रंगों से पहचान सकते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो सबसे गहरा औरेज रंग है जिसमें 500 से हरियाना और यह है उत्तर परदेश दिल्ली बिहार और यहां पर है मगरीवी बंगाल और इस तरफ देखें आप नीचे की तरफ तो तामिल नाडू तो यह आप बता सकते हैं इसमें से कोई भी एक डाल सकते हैं और इससे हलकी रंग वाला देखेंगे हलका ओरेंज है जो उसम प्रदेश करनाटक महराष्ट गुजरात राजिस्थान वगरा यह जो सब इलाके यह इसमें आते हैं तो आप कोई भी नाम डाल सकते हैं और यह आप तीसरा नंबर देखेंगे तो इससे भी एक हलका रंग है जो क्रीमी कलर में है जो 101 से 250 के तादाद में आपको यहां पर गुंजान आबादी बतानी है तो इसमें आप देखेंगे ना कि यह 36 गड़ मद्य परदेश राजिस्थान और यहां पर भी इसमें है कि मनीपूर नागा लेंड और मेगाले तो बच्चों इन में से आप जो दो तीर नाम होंगे वो डाल सकते हैं और सबसे कम आबादी वा मेजुरम यह सब में से कोई भी डाल सकते हैं तो उम्मिद करते हूँ कि यह आपको समझ में आया होगा तो आगे चलते हैं यहां पर देखें वो सवाल नंबर जो दर्शी किताब 38 के नक्षों की शकल में अशारिया वन का था जिसका अलीफ और बा का जो हमारा यहां पर सवाल था जिसको मैं पढ़ देती हूँ और फिर यहीं पर इसके जवापी हैं तो पहला है कि सबसे ज्यादा गुंजान अबादी वाला इलाका कौन सा है तो जवाब सबसे ज्यादा गुंजान अबादी वाला इलाका उत्तर परदेश बिहार रियासतों दर्याय गंगा के मैदानी इलाका है और दुसरा है सबसे कम गुंजान अबादी वाले इलाके कौ लिए सकते हैं और यहां पर आप देखें कि वो जो जदूल भरने के लिए बताया गया है जैसे कि सवाल तीन में है कि नक्षों पर गौर करते वे भारत की रियासतों और जेर मरकज इलाकों की तक्सीम का इंदराज जेल के जदूल में कीजिए तो इसका जवाब देखिए नी वालियाबादी में मेजुरम, अरुनाचल प्रदेश और सिक्किम और दूसरे में है 101 से 250 तक की मतलब रियासत में जो गुंजानपन है वो बताना है तो यहां पर 36 गड़, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मिगाले, मनिपूर, नागले तीन में है 251 से 500 तक की तादत बताने हैं आपको तो इसमें महरास्ट, गोवा, करनाटक, तिलंगाना, अंधरा प्रदेश, ओडिशा, मद्यप्रदेश, गुजरात, राजिस्थान, जहारखन, आसाम, तिरिपुरा यह सब नाम आएंगे तो आपको पूरा लिखने की जरू हर्याना, दिल्ली, चंदिगर, पद्दुचडी, देव, दमन, लक्षदीप, दादरा, नगर हवेली, अंधमान, निकोबार, वजजजव, इन सभी के नाम हमने नक्षव से भी पता किया और इस तरह से जदुल के हिसाब से भी हमने आपको दिये हैं तो आप इसे बराबर स की तक्सीम, याने गुंजान पन से तालुक बताईए और इस पर नोट लिखी, तो बच्चों इसका जवाब है कि इसका पहला पॉइंट तब भी साक्त और आबे हवा का भारत की आबादी की तक्सीम पर गहरा असर पड़ता है, पॉइंट टू, भारत की बुलंद की पहाड़ी सिलसिले में इंतिहाई सर्द आबो हवा के इलाके हैं, तो राजिस्तान में थार के रिगिसानी इलाके में मद्दे परदेश और चटिस गड़ रियासतों के कम बारिश वाले इलाकों में इंतिहाई कम आबादी यानि कम गुंजान पन पाया जाता है, पोर पाया जाता है, पर मसलन ज्यादा बारिश वाले भारत के मगरीवी और मश्रिकी साहिलों के करीब केरला और कामिल नाडू रियासतों में बिहार और मगरीवी बंगाल रियासतों में दरिया गंगा की वादी के जरखेज मैदानी इलाके में आबादी की घरी तक्सीम यहने ज्यादा गुंजानपन पाया जाता है तो बच्चों चले आगे देखते क्या है हाँ तो यहाँ पर ब्राजील का नक्षा है और यह ब्राजील की आबादी की तक्सीम को यहाँ पर बताया गया तो यहाँ पर भी चार सवाल है तो इसके हम पहले पढ़ लेते हैं और इसके बा जादा आबादी नजर आ रही और किस हिस्से में आबादी इंतिहाई कम है यह सेकंड पॉइंट है तिसरा आपने अब तक मुल्क ब्राजील का जो मुताला किया है उसकी मदद से आबादी की गयर मुसावी तक्सीम के लिए कौन से अवामिल जिम्मिदार हो सकते हैं इस पर एक नोट तयार कीजिए चौता है दर्जे बाला नक्षे में कौन से तरीके से तक्सीम जाहिर की गई है तो बच्चों चलते हैं हम जवाब की तरफ यह पहला सवाल है आप देखेंगे पेज नमबर दर्जी किताब के पेज नमबर 49 पर दिये गए नक्षों की शकल 6.2 अलिफ और शकल 6.2 बा के बगवर मुताला कीजिए और दर्जे जेल सवालों के जवाब लिखें तो यहां पर पहला है कि ब्रजील के कौन से इलाकों में आबादी बड़े पैमाने पर मर्कुज है तो ज सवाल दो ब्रजील के कौन से इलाकों में आबादी बहुत कम है तो ब्रजील के शुमाल में दरिया एमेजोन के वादी के इलाके में आबादी बहुत कम है तीसरा पॉइंट जो है इसका सवाल का जवाब हम बाद में देंगे पहले चौथा देख लेते हैं नक्षों में तक नक्षों से आवादी की तकसीम बताई गी तो ये बच्छों ये तीसरे का जवाब है तो यहां पर सवाल है कि ब्राजील की आवादी की गहर मुसावी तकसीम के लिए जिम्मेदार आवामिल पर नोट लिखे है तो यहां नोट लिखने को कह रहा है तो नोट के पॉइंट कर के जवाब ये है कि ब्राजील की आवादी की गहर मुसावी तक्सीम के लिए मंदर्जा जिल आवामिल जिम्हेदार है इसका पहला पॉइंट ब्राजील के शुमाल में दरिया एमेजोन की वादी के इलाके की गरम वा मर्बूत वा आबो आवा ज्यादा बारिश घने बारानी जंगलात दुश्वार घुजार इलाके वगएरा अवामिल के सबब यहां आवादी बहुत कम पाई जाती है दूसरा पॉइंट है ब्राजील के बाहया रियासत में बेश्टर इलाका साहें बारा का इलाका है जहां चुनांचा इस इलाकों में आवादी की तक्सीम कम पाई जाती है तीन ब्राजील की बुलन जमीन के इलाके में आवसत बारिश और निजबतन मौफिक आवो हवा की बिना पर इस इलाके में आवादी की तक्सीम आवसत दर्जे की पाई जाती पॉइंट पॉर, ब्राजील के रियोदी जनेरियो और साहुपालो रियासतों में साहिली इलाके में मौतदल आपो हवा होने की सबब, यहां आबादी सबसे ज्यादा मर्कुज हो गई है तो यहां पर चारों सवाल हमारे जवाबात के साथ मुकमल हो गए हैं, आगे चलते हैं तो बच्चों यहां पर जो हमारा सवाल जवाब का सिलसला शुरू हो रहा है और इससे पहले हमारी नक्षा खानी हमने बता दिया है पूरा, वो हो चुका और यहां से हम अब सवाल जवाबों का सिलसला शुरू करते हैं, तो चलते हैं आगे, तो यहां देखें, जील के बयानात सही है या गलत लिखिए, गलत बयान को दुरुस करके लिखना है, यानि जो गलत है उनको इसी दुरुस करना है, जो सही है वो, वो सही है, तो पहला ह बारत के मुकाबले में ब्राजील में ख़ोज बंदगी की ष리ह ज्यादा है यादी पड़े लिखो तादत है उसी तरह ब्राजील के लोग चुमालीश्री शित्वे के मकाबले जुनूब मश्रीकी हिस्से में रहना ज्यादा पसंद करते हैं तो ये भी सई जवाब है, और जवाब जीम का देखें, भारत में लोगों का अर्से हयात कम हो रहा है, गलत है यहाँ पर अर्से हयात ज्यादा हो रहा है, तो कम की जगा आप ज्यादा लिख दें, बाकी सवाल सेम रहेगा, डाल में आप देखेंगे कि भारत की शुमाले मगर मगरिवी हिस्से में गुंजान इंसानी बस्तिया है यह जवाब गलत है यहां पर लिखे हैं कि कम इंसानी बस्तिया है यह में देखें ब्रहजील के मगरिवी हिस्से में गुंजान इंसानी बस्तिया है यह भी गलत है इसे दुरूस करना है तो जहां पर गुंजान है वहां प सवालों के जवाबात लिखिए तो अलिट में आप देखें कि भारत के दर्जे जेल रियासतों के नाम आबादी की तक्सीम के मुताबिक उतरती तर्दिद में लिखिए यानि ज्यादा पहले और फिर उससे कम उससे कम तो पहला नंबर है उत्तर परदेश का उससे कम है अंध ज्यादा की तक्सीम के मुताबिक चड़ती तर्दिमें लिखिए यानि सबसे कम वाला पहले और फिर उससे ज्यादा और उससे ज्यादा तो सबसे कम वाला है कि एमेजॉन आज दूसरा है पैराना तीसरा है अलागवास 14 सावपालों और पाच्वा है रिवेदी जानिरों तो जवाब यहाँ पर एक जीम का देखे आबादी पर असर अंदास होने वाले दर्जे जेल अवामिल के मुवाफिक और ना मुवाफिक जमातों में दर्जा बंदी करें यहने कौन से मुआफिक है और कौन से ना मुआफिक है तो मैंने मुआफिक के लिए देखे यहां पर जितने पीले साइन से मैंने निशान बनाए है यह सब मुआफिक है जिसमें समंदरी कुर्बत मौत दल आबवा हवा शहरी नए शहर और कजबे मादनियात और जर्रात के ल अभाबात लिखिये तो अलिफ में है कि भारत और ब्रazil की आबादी की तकसीम में यकसानियत और फर्क वाज़े कीजे यहांने एक जैसा क्या है और फरक क्या है वो बताना है दूसरा सवाल है आबादी के तक्सीम और आपो हवा के आपसे तालूब को मिसालों के जरीये वाज़े करिए तो यह दोनों सवालों के जवाब मैं आपको यहां पर दे रही हूं पहला है भारत और ब्राजिल की आबादी की तक्सीब में यक्सानियत और फर्क वाज़े कीजिए यानि एक जैसा क्या है और फर्क क्या है इसका पहला पॉइंट है कि दोनों मुमालिक में इंतियाई शुमाली वस्ती और शुमाली मगरिवी इलाकों में आबादी निजबतन कम है भारत में इंतियाई शुमाल में रियासत जम्मूव कश्मीर और ब्राजील की इंतियाई शुमाल में रियासत आमापा में आबादी निजबतन कम है तीन भारत के वस्ती इलाके में रियासत मद्देपरदेश और ब्राजील के वस्ती इलाके की रियासत माटोगरा सो में भी आबादी निजबतन कम है चौता पॉइंट भारत के शुमाल मगरिबी हिस्से में वाके रियासत राजिस्तान के थार केरेगिस्तान और ब्राजील के शुमाल मगरिब इलाके में इलाकों में आबादी निजबतन घनी है पॉइंट टू में देखेंगे फर्क अब बताना है कि भारत और ब्राजिल की आबादी की तक्सीम में फर्क तो फर्क क्या है तो पहला पॉइंट भारत में दरिया गंगा और दिगर दरियाओं के वादी में आबादी निजबतन घनी है इसके बरक्स ब्राजील के दर्या एमेजोन की वादी में आबादी निस्वतन कम है तो 2002 की मुर्दम शुमारी के मताबिक भारत की आबादी का औसंद गुंजान पन 382 अफराद फी मुरब्बा किलो मीटर था जबके ब्राजील की आबादी का औसंद गुंजान पन सिर्फ 23 अफराद फी मुरब्बा किलो मीटर है यहां पर देखें दूसरा सवाल का जवाब आबादी की तक्सीम और आबो हवा के आपसी तालुक को मिसालों के जरीव आज़े करना है तो इसका पहला पॉइंट है कि आबादी की तक्सीम और आबो हवा इन दोनों का तालुक बहुत करीबी है बहुत ज्यादा बारिश या बहुत कम बारिश वाले इलाकों या बहुत सर्दी या बहुत गर्म ना मुवाफिक आबो हवा के इलाकों में आबादी कम होती है मसलन भारत के इंतिहाई सर्द हिमाले के पहाड़ी सिलसले, थार के रेगिस्तानी इलाके और ब्राजील के बहुत ज्यादा बारिश वाले दरियाए अमेजोन की वादी में आबादी बहुत कम पाई जाती है पॉइंट त्री, मौतदल, आबो हवा और आसत पैमाने की बारिश वाले इलाकों में आबादी गुझान होती है पॉर पॉइंट, मसलन भारत में दरियाए गंगा की वादी का इलाका जहां मौतदल, आबो हवा और आसत दर्जे की बारिश होती है और ब्राजिल के मौत दिल आबो हवा के जुनूब मश्रिकी साहिली इलाके में गुंजान आबादी पाई जाती है। यहाँ पर देखें जुग्राफिय वजुहत लिखना है तो यहाँ पर पांच सवाल हैं मैं बारी-बारी सभी को पढ़ देती हूँ और हमें इसका सबका जवाब देंगे तो यहाँ अलिप में है आबादी एक एहम वसीला है बा में ब्राजील में आबादी का उसत गुंजान पन बहुत कम है जीम भारत में आबादी का उसत गुंजान पन ज्यादा है डाल दरिया एमेजोन की वादी में आबादी कम है हे गंगा की वादी में आबादी गुंजान है तो बच्चों यहाँ पर मैंने कुछ दर्सी किताब के पेजों के नाम भी लिख दिये हैं कि इनके कि आबादी और आबादी की मौयार पर होता है दूसरा पॉइंट अगर किसी मुल्की आबादी हद से ज्यादा हो और उसका मौयार पस्त हो तो इसकी समाजी और मौशी तरक्की रफ्तार सुस्त होती है तीसरा पॉइंट किसी मुल्की आबादी काफी हो और आबादी का मौया बहुत कम है तो जवाब में पहला पॉइंट है कि ब्राजील दुनिया के कुल जमीनी रगबे के 5.6 फीसद इससे पर मोईत है यानि यहाँ पर क्या है जमीन बहुत ज्यादा है जब के ब्राजील में दुनीया के कुल आबादी का सिर्फ 2.7 फीसद इससा है यानि यहाँ पर जमीन ज्यादा है और आबादी कम है तो ब्राजील में जमीनी इलाका निजबतन ज्यादा है और आबादी निजबतन कम है इस बिना पर ब्राजील की आबादी का आउसत गुंजानपन बहुत कम है तिसरा पॉइंट भारत के आबादी का आउसत गुंजानपन बहुत ज्याद तो two point पर वहीं बता रहा है कि जबके भारत में दुनिया की कुल आबादी का तकरीबन 17.5 पीसद हिस्सा आबाद है यानि यहां पर क्या है कि जमीन छोटी है लोग ज्यादा है तो यहां पर भारत में जमीनी इलाका निजबतन कम और आबादी निजबतन ज्यादा है इस बिन खत्ति इस्तिवा के करीब दरिया एमेजोन की वादी में सालाना बारिश का ओस्त तकरीबन 2000 मिली मीटर है और ओस्त दरजे हरारत 28 डिग्री सेल्चेस होता है तो point two है कि दरिया एमेजोन की वादी में निहायत घने सदा बाहर बारानी जंगलात पाए जाते है ज्यादा बा दरिया एमेजोन की वादी में नकल वहमल का घना जाल तयार नहीं हो सका इस असबाब की बिना पर दरिया एमेजोन की वादी में अबादी बहुत कम है पाच्वा पॉइंट दरिया गंगा की वादी में आबादी गुन जाने तो जवाब का पहला पॉइंट है कि भारत की शुमाल में दरिया गंगा की वादी का मैदानी इलाका वादी है पॉइंट टू दरिया गंगा की वादी में अच्छी खासी बारिश, जर्खे जमीन, पानी की फरामी, मौतदल आबो हवा वगेरा मुआफिक अवामिल दस्तियाब है यहाँ पर सभी आराम की चीज़े हैं जैसे कि दरिया गंगा की वादी में अच्छी खासी बारिज भी हो जाती है इस वज़े से महाँ पर जर्खे जमीन पर अच्छे फसल उग जाती है पानी की फरामी है यानि पानी भी आसानी से दस्तियाब है मौतदल आबो हवा यहने हवा भी हवा पानी भी महाँ का अच्छा है जो लोगों की सहत को अच्छा असर देता है इसलिए यहाँ पर यह सब मुआफिक आवामी दस्तियाब है अग तिसरा पॉइंट है कि दरियाए गंगा की वादी जर्रात और संड़त के तरक्की के लिए निहायत मौदू इलाका है इस इलाके में नकलवा हमल का घना जाल फैला हुआ है इत तमाब असबाब की बिना पर दरियाए गंगा की वादी में इनसानी अबादी गुंजान है पांचवा सवाल है कि अलीफ एक मुरब्ब किलो मीटर इलाका जाहिर करने वाले चौकोन अलीफ और बे में आबादी के गुंजान पन का मौजणा करके जमाद बंदी कीजी तो यहाँ पर देखें आप अलीफ में यह लोगों की जो आबादी है वो यहाँ पर लोग दूर दूर है यहां पर लोग क्योंकि आबादी कम है और यह बा में आप देखेंगे यहां घनी और गुंजान आबादी दिखा रहा है तो इसके बिना पर हम कैसे मौजना कर सकते हैं तो इसके लिए हम बाग का सवाल पढ़ते हैं तो शकल बे में एक निशान इक्वल हंड्रेड अफरात प हर एक का सो जगा कर पकड़ें तो यहां पर आप देखेंगे आबादी का गुंजान पन कम है तो एक दो तीन चार पांच छे साथ तो यहां पर अगर साथ है तो सो के हिसाब से यह साथ सो हो गए और इसी तरह पर यहां पर आजादी का यह गुंजान पन ज्यादा है तो यह यहां पर देखें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, छे, बारा, छे, ती, अठारा, तो यहां पर पूरे अगर सो के हिसाब से एक को पकड़ा जाए, तो यहां पर अठारा सो की तादात है, लेकिन यह बोड़ रहा है कि और अवरत और मर्द का तनासुप बताईए, तो य इसी तरह मर्दों की तादत देखते हैं कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, यहां आठ मर्द दिखा रहा है, इसका मतलब आठ सो हो गए, तो यहां पर हमारी गिंती के हिसाब से तो हमने जान लिया, तो आगे सवाल की तरफ चलते हैं, तो यहां पर बोड़ कीजिए, तो यहां पर चौकॉन अलीफ में दिखाई गई आबादी का गुझान पन फी मुरब्बा किलो मीटर साथ सो है, और इसी तरह से सेकेंड में चौकॉन में दिखाए गए आबादी का गुझान पन फी मुरब्बा किलो मीटर अठारा सो है, क्योंकि यहां अठारा हो गई और तीन चोकोन में देखेंगे कि दिखाए गई आबादी का गुंजान पन निजबतन कम है और चोकोन बा में दिखाए गई आबादी का गुझानपन निजबतन ज्यादा है। यहां पर आप देखेंगे कि शकल 6.1 में बा में आबादी के गुंजानपन के बारे में इजहार खयाल किया गया है तो यहां पर भारत के बारे में अपना खयाल आपको बताना है तो यहां पर देखिए पहला पॉइंट है कि 2011 में तनासुबे जिन्स 947, 2016 में आउसत अर्से हयात 68 साल, 2016 में कौन्दी की श्रे 72.2 फीसद, कौन्दी याने पड़े लिखो की तादद, 2011 की मुर्दम शुमारी के मताबिक कौल आदी 121 करोड़, कौल आभादी 121 करोड़, आभादी के लिख से दुनिया में दुसरे नंबर पर भारत है और 2011 की मुर्दम चुमारी के मुताबिक आबादी का और सतन गुंजान पन 382 अफराद फी मुरब्बा किलो मीटर है यहाँ पर हम कुछ एक्स्ट्रा सवालों के जवाबात आपको दे रहे हैं आप दर्सी किताब सिफा 40 से 44 तक की शकले देखें जिसमें 6.3 और 6.7 में आबादियों की मुक्तलिफ खुसियात की तरसीमें दी गई हैं इन तरसीमों को पढ़िए और दर्जे जे सवालों पर गुफ्तगू करके जवाब लिखिए तो इसका पहला सवाल है कि किस मुल्क का तनासुब जिन्स ज्यादा है तो जवाब ब्राजिल मुल्क का तनासुब जिन्स ज्यादा है तीसरा सवाल किस मुल्क में आबादी में इजाफा ज्यादा हो रहा है तो जवाब है कि भारत में आबादी में इजाफा ज्यादा हो रहा है पांच किस मुल्क में बुडों का तनासुब ज्यादा है तो जवाब किसी इलाके में तनासुब जिन्स कम होने के दर्ज जेल और जुहात हो सकते हैं तो एक है रहे मादर में बच्चों का कतल दूसरा समाजी रसम वो रिवायत और तोहम परस्ती तीसरा है औरतों की खौन्दिकी की तनासुब में कमी और चौता है कि औरतों के लिए रोजगार के नाकाफी मौखे और पाचों है औरतों पर बढ़ता हुआ जुल्म वगेरा अब यहां पर दर्सी किताब सिफा 44 पर एक सवाल है जो देखें यहां पर भारत की आवादी के तालुक से हमें कौन किन बातों पर गौर करना चाहिए तो यहां जवाब है कि भारत क कि आवादी के तालुक से हमें दर्जे जेल बातों पर गौर करना चाहिए तो बच्चों यहां पर हमारी तर्सीम खुआनी और सवालातों के जवाबाद भी मुकमल हो गए उम्मीद करती हूं आपको समझ में आया होगा तो बच्चों अगर मेरा पढ़ाने के तरीका आपक तो नए सबक के लिए हम अगली मुलाकात करेंगे तब तक के लिए शुक्रिया बाबाई टेक केर